Hello friends, welcome back to my channel. मैं अपना चैनल Capt.Satabdi Chatterjee में आप सबको और एक बार स्वागत करती हूँ। अभी तक जिस किसी ने भी इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है जल्दी से कर लीजिए, क्योंकि जब भी मैं कोई नया वीडियो बनाऊँ उसका नोटिफिकेशन तुरंत आप तक पहुंचे। और पास में जो बेल आइकन है उसमें ऑल टाइप जरूर प्रेस करिएगा, तो ये फैसिलिटी घर बैठे आपको मिलेगा एंड ये फैसिलिटी टोटली फ्री है। आज मैं जिस विषय को लेके आपके सामने बात कर रही हूँ, थंबनेल अगर आपने ठीक से देखा है तो आपको एक आइडिया तो हो ही गया है। Yes, the question is whether the job is really it is for you और it it is your need और this is your dream और you have come here for a time pass. आजकल जो, जो चल रहा है या फिर जैसे ही interview का शेड्यूल हो रहा है एंड सभी लोग वहाँ पे जा रहे हैं एंड जब interview शुरू हो रहा है interview बोर्ड में सबके मन में यही सवाल आता है, क्या सच में क्या ये जॉब के लिए आए हैं या फिर ये कुछ time pass, अभी उनको कुछ नहीं मिल रहा है इसीलिए वो इसके AVIATION में आए हैं, या फिर अगर कुछ भी काम AVIATION में मिले उसमें हम आ जा रहे हैं but my target is something else. Like अगर हम लॉन्ज में जा रहे हैं बट लाउंज में अगर हम काम तो कर रहे हैं क्योंकि अभी मुझे ग्राउंड स्टाफ या फिर what to say like ticketing and reservation का सीएसए नहीं मिल रहा है, जिस दिन वहाँ पे मिल जाएगा हम उनको टारगेट लेके बैठ जाएंगे। एक्चुअली कोई भी कंपनी ये बिल्कुल नहीं चाहेगा कि आप उनको कंपनी को छोड़ के कोई और कंपनी में जाए। चाहे आपका ड्रीम हो, चाहे सबके जीवन में एक एम्बिशन होता ही है, बट स्टिल आपका जो एटीट्यूड है या फिर आपने जिस तरह से सीवी बना के वहाँ पे गई हुई है, इसके ऊपर भी बहुत सारी चीज़ डिपेंड करता है कि whether you will be selected और नॉट। देखिए, आज आपको पता है कि होराइजन डिफरेंट बड़े-बड़े कंपनी के साथ काम करते हैं एट द सेम टाइम हम लोग रेगुलर बेसिस पे स्टूडेंट्स को एयरपोर्ट में डिफरेंट पोस्ट के लिए, चाहे वो टेंथ पास हो, ट्वेल्थ पास हो, ग्रेजुएट्स हो, चाहे वो फूड एंड बेवरेजेस हो, चाहे वो सीएसए हो, चाहे वो रैंप हो, सबके लिए हम लोग स्टूडेंट्स को लास्ट 22 इयर्स से ज़्यादा टाइम से तैयार कर रहे हैं and they are successfully working in different airports, airlines. इसमें एक चीज़ हमने देखा है कि जब भी हमने जो जनरल मैनेजर बोलिए या फिर जो एचआर हेड बोलिए, इनके साथ हम बात करते हैं, सबके मन में अभी एक यही सवाल है कि क्या ये स्टूडेंट हमारे साथ रहेगा या फिर हमको एक जस्ट मीडियम बना रहे हैं एयरपोर्ट में एंट्री लेने के लिए और एट द सेम टाइम खुद का करियर को दूसरे दूसरे you know एक फील्ड में, नॉट फील्ड मतलब it's not the industry I am talking about, एक दूसरा एक प्रोफाइल में जाने के लिए। इसके लिए सबसे पहले जानना ज़रूरी है, जो मेरे हिसाब से जो है कि जो भी जो काम करने जा रहे हैं उनको सबसे पहले जानना है कि मैं जिस पोस्ट के लिए जा रही हूँ इस पोस्ट का काम क्या है या फिर इस पोस्ट का जॉब एंड रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ या ड्यूटीज़ एंड रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ क्या है। अगर आप इसको अच्छी तरह से जान लेंगे तो आपके लिए डेफिनेटली शुरू में ही पता चल जाएगा कि क्या ये पोस्ट आपके लिए है या फिर आप यहाँ पे कंटिन्यू कर पाएंगे या नहीं। अगर आपको लगता है कि आपको इसमें जॉब सेटिस्फेक्शन नहीं मिलेगा तो आप मत करिए, बट मेरा सलाह ये है कि कोई भी कंपनी में अगर आप ज्वाइन कर रहे हैं तो डेफिनेटली उसको आप यूज़ मत करिए, क्योंकि क्या होता है कि बहुत सारे हो सकते हैं कि आप जिस पोस्ट के लिए आए हैं उस पोस्ट में कई लोग ऐसे लोगों को उन्होंने रिजेक्ट करके आपको सिलेक्ट किया है जो सच में इस इंडस्ट्री में या फिर उस प्रोफाइल में काम कर, करने के लिए इंटरेस्टेड थे एंड अपना करियर वहीं से ही आगे लेके जाने के लिए तैयार थे। देखिए, कोई भी काम छोटा बड़ा नहीं होता। सबसे पहले बात है कि हॉस्पिटलिटी इंडस्ट्री का जहाँ तक बात है, क्योंकि aviation it is also a part of hospitality industry. इसमें आपको एक हॉस्पिटलिटी इंडस्ट्री का मेंटालिटी लेके काम करना पड़ेगा। कोई भी काम छोटा या बड़ा, कोई भी काम you know like ये काम छोटा है या फिर uh, ये काम हम नहीं करेंगे, हम ये बड़ा काम करेंगे, तो छोटा बड़ा काम कुछ नहीं होता। खास तौर पर इस टाइप का जो जॉब है, जैसे हॉस्पिटैलिटी भी बोलिए, इवन फिर टेक्निकल जॉब भी बोलिए, क्योंकि टेक्निकल जॉब में भी एक टेक्नीशियन की बहुत ज़्यादा ज़रूरत होता है। एक इंजीनियर, कभी-कभी ऐसा भी देखा गया, कभी-कभी क्या बहुत केसेस में देखा गया टेक्नीशियन से लोग इंजीनियर बने। जैसे हमारे AVIATION में डीजीसीए पेपर्स होते हैं, उस पेपर को देख के एयरक्राफ्ट मेंटेनेंस इंजीनियर तक लोग बनते हैं। तो इसीलिए कोई भी काम छोटा बड़ा नहीं होता। अगर आपका ये इस टाइप का मेंटेलिटी है तो this industry is not for you. मैं पहले आपको बोल दे रही हूँ कि इस फील्ड में आके आ, हमें ये नहीं करना, हमें वो नहीं करना, अगर आप ऐसे सोचेंगे तो आपके लिए ये इंडस्ट्री नहीं है। इस इंडस्ट्री में वही तरक्की कर सकता है एंड इस इंडस्ट्री में स्काई इज द लिमिट. अगर आप मान लीजिए एक फूड एंड बेवरेज जीएसए बन के ही अपना करियर शुरू कर रहे हैं, इस करियर को आप कहाँ से कहाँ आगे लेके जा सकते हैं। But it doesn't mean that कि आपको सीख के जाना पड़ेगा। इट डजेंट मीन दैट कि आपको एक कोई जॉब नहीं मिल रहा है इसलिए आप ट्राई कर रहे हैं, इसलिए आप आए हुए हैं। I must tell you one thing, मैं कुछ टिप्स आज आपको देना चाहती हूँ। आपका सीवी भी कुछ ऐसा बन, बनाना ज़रूरी है ताकि जो लोग आपका सीवी देख रहे हैं उनको लगे कि भाई ये तो एक दूसरे फील्ड से है, जब भी भी इनका मौका मिलेगा अब दूसरे फील्ड में चला जाएगा, राइट। मान लीजिए आप मैकेनिकल इंजीनियर है और मैकेनिकल इंजीनियर में बहुत सारे अनुभव आपके पास है एंड ऊपर में आप हाईलाइट करके रखे हुए हैं कि नेम एंड नीचे मैकेनिकल इंजीनियर। तो नॉर्मली अगर आप जाएंगे रैम्प सुपरवाइजर के लिए तो लोग आप सोचेंगे भाई ये तो मैकेनिकल इंजीनियर, हालांकि जो इंजीनियरिंग ग्रेजुएट है उनको सीएसए या सुपरवाइजर बनने में कोई दिक्कत नहीं है, बट आजकल के दिन में जो चीज़ हो रहा है, स्टूडेंट्स ऐसे कर रहे हैं, ये लोगों को खुद को नहीं पता कि ये कहाँ जॉब करना चाहते हैं, क्या इनका जीवन का you know like M क्या है, ये सब इनको पता नहीं है। जहाँ पे भी कुछ नौकरी देख रहे हैं, चलो भाई फर्स्ट देखेंगे सैलरी कितना है तो चलो इसमें हम कर लेते हैं। तो यही हमें बोलना है कि जब सीवी भी बनाएंगे बहुत ध्यान से बनाइएगा, क्योंकि जो एक्सपीरियंस आपको यहाँ पे काम में नहीं आ रहा है, दूसरे कोई प्रोफाइल का या दूसरा कोई इंडस्ट्री का एक्सपीरियंस है तो मत लिखिए, कोई ज़रूरी नहीं है, क्योंकि यहाँ का एक्सपीरियंस ही यहाँ पे काउंट होता है। अगर आपके AVIATION में कोई एक्सपीरियंस है, अगर आपने कोई मान लीजिए आप सीएसए बनना चाहते हैं पर जीएसए में, गेस्ट सर्विस में, फूड एंड बेवरेज में ही आपका एक साल का एक्सपीरियंस है, that will be counted. But अगर आप मान लीजिए मैकेनिकल इंजीनियर है और आपने मैकेनिकल इंजीनियर लाइन में किसी में चार साल काम किया है तो कोई ज़रूरी नहीं है, एक बायोडाटा सीवी बना के उतना ही लेके जाइए जितना रिक्वायरमेंट है। हाँ INTERVIEW के टाइम अगर आपको पूछा जाएगा तो आप बता सकते हैं। और अगर फिर आपको घुमा के ये पूछे इंटरव्यूअर तो आपने ये सीवी में मेंशन क्यों नहीं किया, तो आप ये कह देना कि सर ये एक्सपीरियंस मेरा जो है AVIATION इंडस्ट्री का नहीं है, सो हमें पता नहीं था कि ये यहाँ पे आ, मुझे मतलब यहाँ पे हम यूज़ कर सकते हैं नहीं कर सकते, या फिर कोई काम में आएगा, that's why didn't mention, because AVIATION के लिए मैं फ्रेशर हूँ। तो ऐसे करके जो सिचुएशन है उसको अच्छे तरह से हैंडल करके अगर आप अपने करियर को आगे ले जाएंगे तो this industry is you know it can give you everything. आपने जो सपने में भी नहीं सोचा था वो भी इंडस्ट्री आपको देगा, क्योंकि इतना अपॉर्चुनिटीज़ है यहाँ पर। बट उसके लिए खुद को भी वैसा तैयारी करके आपको जाना है। तो चलिए आज के लिए बस इतना ही। ये वीडियो अगर आपको अच्छा लगे लाइक शेयर ज़रूर करिएगा, कमेंट भी करिएगा। मैं फिर आऊँगी एक नए सब्जेक्ट के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।